मुद्मंगल मैं पोजनी संत समाज, सम्माननी सज्जनों, भक्ती मही स्रद्धामूर्ती माताव बहनों, एवं प्यारे बच्चों आएए आज हम सर्ग की यात्रा करते हैं हमारे देश में सर्ग की बड़ी महिमा है सहर से देहात तक, सिच्चितों से असिच्चितों तक, पुरुशों से नारियों तक, और बुजुर्गों से बच्चों तक सबके मन में सर्ग की एक बड़ी प्यारी कलपना है और सबके मन में यह होता है कि हम भी सर्ग का सुख प्राप्त करते तो अच्छा होता स्वर्ग एक ऐसा सब्द सबके दिलों में बसा हुआ है कि जिसके लिए बड़ा आकरशन उत्पन्न होता है वहां बड़ा सुख होगा, बड़ी सुविधाये होगी किसी प्रकार की कोई प्रतिकूलता, तकलीफ, अभाव, रोग और तन की, मन की, धन की, प्रकिति की, किसी प्रकार की कोई कमी वहां नहीं होगी एक ऐसी कल्पना है कि जो बड़ी प्यारी है, बड़ी मीठी है लेकिन जहां पर लोग उसकी उम्मीद रखे हैं, वो उम्मीद ऐसी है कि केवल सदा सदा के लिए वो अधूरी ही रहनी हो बाहर से वो पूर नहीं हो सकती लेकिन अगर उसको हम सकरात्मक ठंक से विचार करें अपने जीवन में उसके लिए विचार पूरवक अगर हम लागू करें तो वो निश्चिती उमीद आज ही पूरी हो सकती है एक नवी वक था वो एक बार एक संत के पास गया और स्वर्ग के लिए ऐसी ही कल बना करके संत से बात करता है और कहता है भगवन मैं चाहता हूँ कि मैं स्वर्ग का मालिक बनू और स्वर्ग मेरी मुठ्थी में हो स्वर्ग का मैं सुख भोगूँ सारा आनन्द स्वर्ग का मेरे लिए ही हो संत ने कहा बेटा तुम बिल्कुल स्वर्ग को प्राप्त कर सकते हो स्वर्ग तुमारी मुठी में हो सकता है योक ने कहा मातमन इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा संत ने कहा बेटा तुम्हें कुछ नहीं करना है बस मेरी इन बातों का ध्यान रखना है मेरी ये पाँच बातें अगर तुम ध्यान रखोगे तो स्वर्ग के तुम खुद मालिक बन जाओगे स्वर्ग तुम्हारे अपने अधिकार में हो जाएगा योग ने कहा महराज वो कौन सी आपकी बाते हैं संत ने कहा बेटा सदेव सिर्क को ठंडा रखना दूसरी चीज उन्होंने कहा कि जेब को गरम रखना तिस्री बात उन्होंने कहा कि जीब को नरम रखना और आखों में सरम रखना और अंतियम पांचवी बात संत ने कहा कि दिल में रहम रखना ये पांच बातें जो संत ने युवक के लिए बताया था वो समस्त मानो समाच के लिए बहुत ही उपयोगी है हम सबको भी इन बातों का जीवन में पूर्ड पालन करना चाहिए तब स्वर्ग की प्राप्ती होगी जो हम चाहते हैं वहाँ सबकुछ पूर्ड होगा आए इन पांचों बातों पर थोड़ा थोड़ा विचार करें ऐसे तो समझ में नहीं आता है कि सिर ठंडा रखना पैर गरम रखना जीवनरम रखना ये सब क्या मतलब है लेकिन जब इन ही पर विचार करते हैं तो इसमें बहुत सारे रहस्च से निकलते हैं जीवन के वे ऐसी कुछ परतें खुलने लगती हैं कि जिससे की हमारा जीवन कुछ दूसरे धंका पता चलने लगता है तो सिर को ठंडा रखना हो शिर को ठंडा रखने का मतलब उत्तेजना तनाओ क्रोध और जुझलाहट से दूर रहना सब समय शांत मन ठंडा मन और कूलिंग दिमाग ठंडा है आवो हवा ठंडी कस्मीर नहीं सहब ठंडा हो कलेजा जहां कस्मीर उसे कहते हैं चाहे जितनी वातान उकूलित कमरे में चले जाओ और उतना ही नहीं कस्मीर की उन बरफानी जगहों में चले जाओ वहाँ भी दिमाग अगर ठंडा नहीं है तो दिल जलता रहेगा और जहां भी मन सीतल हो जाए जहां भी मन में भक्ति ज्यान शान्ति विनम्रता और सदाचार प्रगट हो जाए वहीं परम सीतलता है वहीं कस्मीर है तो हम दिल दिमाग को सदेव ठंडा रखें एक बार एक संत एक बगीचे में बैठे थे एक पुलिस का अप्षार उधर से निकला संत के पास दंड प्रणाम करके बैठ गया और कहता है भगवन मुझे स्वर्ग और नरक के बारे में कुछ बताईए संत ने कहा पहले अपना परिचाए बताओ उन्होंने कहा महराज मेरी पोशाक से यह आपको पता चलता होगा कि मैं पुलिस का एक अपसर हूँ उन्होंने कहा तुम जैसे व्यक्ति को पुलिस का अपसर किसने बना दिया जो देखने में मरियल धकेल दो तो चार बार नाच करके गिर जाओगे और पुलिस का अपसर तुम्हें किसने बना दिया इतनी बात सुनते ही उस व्यक्ति की तेयोरियां चड़ गई नाथ किट-किटाने लगा, हाथ कापने लगा, आखे लाल हो गई, खून खौल गया, नोंने कहा माराज, दिमाग तुम्हारा ठंडा है की नहीं? नोंने कहा की मेरा दिमाग ठंडा है, तुम सोचो, तुमको किसने ये पुलिस का अपसर बना दिया, अब वो रिवालवर निकाल लिया, कहा मैं अभी भून दूँगा, आदमा ने कहा अच्छा अच्छा रिवालवर भी रखे हो, जिससे एक चुवा को भी मारना कठिन है, और ऐसी रिवालवर, वो और एकड़म पसीना पसीना हो गया, और ऐसा लगा गिया, मार ही देगा संत को, तब संत ने कहा, कि वेटा, तुम इस समय नरक में हो, ओ, संत की बात सुनते ही, वो बिलकुल एकड़म ठंड हो गया, सुस्त हो गया, और कहा कि संत तो मुझे मेरे और वो संत के चर्ण में गिर पड़ा, पैरों को पकड़ लिया, छमा मांगने लगा, और कहा भगवन मैं भूल वस, आप से न जाने क्या क्या, आपके लिए आप सब्द कह गया, आप मुझे छमा करें, और जब मेठे सब्दों में, पवित्र भावों में, बिनम्रता पूर प्रोध उत्तेजना विवाद और जगड़े में होते हैं, और दिल दिमाग में अशान्ती, इर्शा द्वेश छाय होते हैं, विवाद की भावना होती है, तो यही नरक है, और मन के इस नरक को हर इंसान को निकाल करके रखना चाहिए, और जिस समय हम बिनम्र, भाव में, प विचार में निमग न होते हैं, तो यही स्वर्ग है, इस स्वर्ग के लिए सब को अभिप्षा रखनी चाहिए, सब को कामना रखनी चाहिए, कि ऐसा स्वर्ग मुझे प्राप्त हो, यह बाहर परिस्थितियों से, चीजों से नहीं, बल्कि हमारी कमाई होनी चाहिए, हमारे कर्मों का ये फल है ऐसा जीवन गढ़ने से बनता है ऐसा जीवन ऐसी दसा मार्केट पे नहीं मिलती है मार्केट में चीजें मिलेंगी कपड़े मिलेंगे, सामान मिलेंगे टेलिफॉन, टेलिवीजन मिलेंगे लेकिन सुखी जीवन जीने का मन नहीं मिलेगा मन तो और सुभाव तो सोयम बनाना पड़ता है हमें इसलिए सज्जनों ऐसा हम अपना सुभाव बनावें दो भाई थे हापस में बड़े प्रेम से रह रहे थे किसी बात को ले करके एक बार बिवाद हो गया छोटा भाई बड़े भाई के नन्हे बच्चे को गोद में लिए खिला रहा था बड़ा भाई कुछ कटू सब्द बोला छोटे ने भी जवाब दे दिया और बड़ा भाई इससाह नहीं पाया उठा कर लाठी मार दिया और लाठी मारा तो भाई भाई को नालग करके उसके गोद में बैठे हुए उस नन्हे बच्चे के सिर पर लग गई लाठी और तत्काल सरफट गया और मर गया अब देखो थोड़ा सा ना सहपाने के कारण उसने अपने ही पुत्र को मार डाला उसी का बेटा छोटा भाई गोद में खेला रहा था यह है नरक और इसलिए संद ने कहा है कि सिर को ठंधा रखो कुछ चीजों की हानी सहना सीखो कुछ बातों की कटुता भी सहना सीखो किसी ने कुछ अपमान कर दिया सहलो क्या होता है इससे कुछ नहीं सब ठीक हो जाएगा शान्त रहो सहन्षीलता सबसे बड़ा आउजार है दुनिया में तीर तोप तलवार बर्ची भाले आदी बड़े बड़े आउजार है लेकिन इन आउजारों में सबसे जो कारगर आउजार है किसी पर विजय प्राप्त करने के लिए तो वहा है कोमल मीठी बाड़ी मीठी बाड़ी अगर आप बोलते हैं तो इस हथियार के बल पर आप बड़ी बड़ी शेनाओं पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं इसलिए सवर्ग पाना है अगर तो सीतल बने एक बहुत ही वो ससुराल में रहती और आए दिन सास से जगड़ा होता रहता एक बार जब वो नई हर आई तो उसके माता पिता ने पूछा कि बेटी ससुराल का क्या समाचार है उसने कहा माता जी सब वहाँ अच्छे हैं मेरे ससुर जी पती जी देवर और जेट ननन साब ठीक हैं लेकिन मेरी जो सास है वो बहुत लड़ाकू है वो बात बात में जब कभी जगड़ा ठान देती है पिता ने कहा बेती घबराने की जरुवत नहीं मैं तुम्हारे लिए एक दूआ करवा दूँगा जोतिसी से तुम्हारे लिए एक तावीज बनवा दूँगा जिसमें अशी शक्ती होगी कि तुम्हारी सास फिर कभी नहीं लड़ेगी और पिता जी जा करके एक जोतिसी से तावीज बनवा लाए बेटी को दे दिये और कहा कि ले जाओ इसे लेकिन ये ध्यान रखना कि जब तुम्हारी सास लड़ते हुए सामने आवे तो इसको मुख में अपने दबा लेना और फिर बोलना मत मुख को खोलना ही मत फिर तुम्हारी सास बिल्कुल जगडा करना बंद कर देगी उसने कहा प तावीच को मुख में दबा लिया अब सास थोड़ी देर कटू कुठाल कहती रही अकेले कहां तक कहती अब इसका भी तो मन होता कि मैं भी कुछ जवाब दे दूं लेकिन पिता ने जोरों से चूड़ी कस दिया था कि मुख खोलना मत नहीं तो अंधी हो जाओगी अंधी हो पितारी एक है उलटत होए अनेक कहें कभीर नहीं उलट ये वही एक की एक गाली आती है और जब उसको हम जवाब देते हैं तब दो और दो हुई तब जगड़ा शुरू आई अकेले अकेले कहां फिर जगड़ा होता है वो लौट जाएगी हम मुक्का मारें और आगे कोई कोई व्यक्ति ना हो कोई दिवार ना हो कोई जानवर ना हो तो मुक्का किसको चोट पहुंचाएगा इसी प्रकार एक अहंकार का मुक्का किसी ने मारा और हमारा अहंकार सामने है ही नहीं तब वो अहंकार अपने आप निस्तेज हो करके समाथ हो जाएगा इस्तिकार से सिर्ख को ठंडा रखने का यही भाव है सदेव विनम्र रहें एक दूसरे की मर्यादा करना सीखें प्रेम की भावना बना करके रखें और मनुश्यों का सम्मान लोग तो ऐसे देवी देवताओं की पूजा करते हैं जो ना बोलते ना डोलते ना खाते और ना कुछ करते और उन देवी देवताओं का अपमान करते हैं जो बोलते डोलते और हमारे साहत सदवयोहार और हमारी सेवा सतकार करते हैं उनसे लड़ते हैं यही है ना समझी यही है दिमाग का घूम जाना यही है विप्रीत बुद्धी इसलिए इन समस्त विप्रीत विचारों को दिमाग से निकाल करके शदेव शान्त रहना सीखें शास बहु में आए दिन कला होता रहता है मीठा बोलना सीखें जो बहु बाहर से आई है आज जिस सास ने बहु को कहा कि ये चार दिन की लड़की आकर के घर को विगाड़ दी अरे वो सास भी तो बाहर से आई है और वह भी तो इसको चार दिन हुआ तो उसको आठ दिन हुए है लेकिन वो भी तो आखिर सास भी तो कभी घर को विगाड़ी थी और विगाड़ता उगाड़ता कोई नहीं है बस बरतमान का बेवहार खोड़ा सा कटू जब हो जाता है तभी माहौल खराब होता है किसी दिल दिमाग की गर्मी को शांत किये रहो साब ठीक रहेगा कौन बाहर का कौन भीतर का कौन यहां सदयो रहने आया है जिनको कहते हैं यह यही के है वो कब तक यहां रहेंगे और जिनको कहते हैं यह बाहर से आये है वो बाहर कहां से आये है आपके ही घर गाओं परिवार और इसी दुनिया से आये है फिर दिमाग को सिर्को ठंडा रखें संत ने उस युवक से जो पहली बात कहा था कि सिर्को ठंडा रखना तो किस लिए कहा था स्वर्ग प्राप्ति के लिए क्योंकि युवक ने पूछा था कि मुझे स्वर्ग कैसे मिले तो स्वर्ग प्राप्ति के लिए उन्होंने यही कह था कि बेटा सिर्ग को ठंधा रखना बस महारे नजरों के सामने सदयो स्वर्ग ही स्वर्ग रहेगा दूसरी बात संत ने कहा कि बेटा सिर्ग को ठंधा रखना ये तो ठीक है स्वर्ग प्राप्ति के लिए लेकिन दूसरी बात या ध्यान रखना की सदयो पायर को गरम रखना पायर को गरम रखने का मतलब क्या है क्या पायर में आग रखने नहीं पायर में आग रखना नहीं है पायर को क्रियाशील रखना पायर को सदयो गतिशील बना करके रखो मतलब पैरों के बल पर ही तो धन कमाया जाता है जो सुस्त आलसी निकम्मा बन करके बैट जाएगा वो धन क्या कमाएगा वो गरीब हो जाएगा और उसका जीवन गुजर भी कठिन हो जाएगा फिर वो परिवार में, बालबच्चों में, समाज में और अपने मन में भी कहीं भी सम्मान नहीं पाएगा इसलिए हर इंसान को परिश्त्रमी होना चाहिए क्योंकि बिना परिश्त्रम के यहां संसार में कुछ नहीं मिलता हम बहुतों के परिश्त्रम का लाग उठा रहे हैं जिन सडकों पर चल रहे हैं, जिस घर में रहे हैं, जो कपड़े पहने हुए हैं, घर में जिन चीजों का उपयोग कर रहे हैं, जो चावल दाल खा रहे हैं, वो बहुतों की मेहनत का फल है, और उसका हमलाब ले रहे हैं, हम भी कुछ ऐसा मेहनत करें, कि हमारी मेहनत का लाब दूसरे लोग उठामें, और हमें भी मिलें, और फिर मेहनत करने से बड़े फायदे हैं, सरीर स्वस्त रहेगा, घर के लोग खुश रहेंगे, घर का सारा काम हो जाएगा, और जहां भी जाएगे, सरीर जब हमारा गतिसील रहेगा, हम करमट रहेंगे, तो शाब के हम प्यारे हो जाएगे, सेवा की भावना होने से सारी दुस्मनी समाप्त हो जाती है, इसलिए पायर को गरम रखो, मेहनती बनो, जो मेहनती नहीं होगा, वो दरिद्र हो जाएगा, और फिर दरिद्र को जीवन गुजर करना बड़ा कठिन हो जाता है, इसलिए खुम मेहनत करो, धन को मेहनत करने के नाम पर अब धन ही कमाते रह जाएं, साधना भजन, त्याग तप और मन की पवित्रता की कमाई ही ना किया जाएं, ये भी गलत बात है, परमार्थ, धन और धर्म ये दो चीजे हैं, और दोनों का जीवन में अत्यन्त महत्त पूर्ड है, अगर धर्म हमारा बढ़ नहीं रहा है, और धन बढ़ रहा है, तो ये वैसे है, जैसे एक पैर को तो बहुत आगे बढ़ा दिया जाए, और दूसरा पैर बस पीछे ही रह गया, तो फिर हम गिर जाएगे, और हम लंगड़े हो जाएगे, इसलिए जरूरत है, पैरों को सदयो हम ठीक रखें, कहीं अपने समय को बरबाद ना करें, तिसरी बात संत ने योक से कहा कि बेटा, अगर तुम सर्ग पाना चाहते हो, तो जीव को नरम रखना, जीव को नर का उच्चारण किया जाता है, जीव से ही भगवान का गुणान वाद गाया जाता है, जीव से ही मेठी बाड़ी बोली जाती है, इसलिए जीव का नरम होना बहुत जरूरी है, सदेव मीठा बोलें, सद्गुरु कबीर कहते हैं, मधुर बचन है ऑशदी, कटुक बचन है त चदेव अपने आसपाश का वातावरन खराप कर लेता है महराज स्री राम ने दुस्मन के भाई से मीठा बोल करके उसको अपना बना लिया था भिभीषण रामण का भाई था और रामण ने अपने भाई को कटू बोल करके दुस्मन बना लिया पराया बना लिया था और राम रामण के भाई रामण दुस्मन था और रामण के भाई से मिठाप बोल करके उसको अपना बना लिया ये है बोलने की कला जो जिसको बोलने की कला नहीं है वो सब तरफ ठोकरे खाता है और सब तरफ वो अपमान पाता है और दुख पाता है इसल इसलिए हर इंसान को चाहिए कि अपनी वाडी को बड़ी सावधानी से प्रियोग करे तो शन्त कहते हैं कि जीव को नरम रखना एक बुढ़ा था और बुढ़ा लेटा हुआ था उसके कई बच्चे थे तो बुढ़े ने अपने बच्चों को बुला करके एक दिन पूछा कि बच्चों ये बताओ मेरे मुख में दान्थ है की नहीं तो बच्चे आ करके बाबा के मुख खोल करके देखते हैं और उन्होंने देखा कि कोई दान्थ नहीं है एक भी दान्थ मुख के अंदर नहीं सभी बच्चे उंगली डाल डाल करके मुख में टटोलते हैं तो पता चला कि एक भी दात नहीं है बुढ़े ने कहा, बच्चों ने कहा कि बाबा आपके मुख में एक भी दात नहीं है तो पिता ने कहा कि बेटा मुख में एक भी दात नहीं है लेकिन जीव है की नहीं, जीव है की नहीं, तो बच्चों ने कहा कि पिता जीव है, पिता ने कहा कि देखो बेटा, दात जनम के बहुत बाद निकले, और जब निकले तो भी बहुत कश्ट दिये, बहुत दर्द हुआ था, और अभी सरीर है, और सरीर रहते रहते बहुत पहल ही दानत निकल गए और जब दानत जड़े थे जब दानत तुटे थे तब भी बहुत कश्ट दिये थे और जीव जीव जनम से है और आज तक जीव है जीव क्यों है क्योंकि जीव कोमल होती है जो कोमल होता है वो सदेव अपना अस्थाइत मुकाम बनाता है और दानत कठोर हो सदेव बिनम्र रहना आपस में मीठा बोलना एक दुसरे के साथ भाई चारे का व्योहार करना इसलिए संत ने कहा कि बेटा सदेव जीव को नरम रखना जीव नरम रखने का मतलब है कि बिनम्र रहना मीठी मारी बोलना और यही है स्वर्ग पाने की युक्ति जो व्यक्ति पानो स्वर्ग का मालिक बनेगा तो संत ने जो कहा है वो कितनी कीमती वचन है एक-एक सब्दों में कितना महत्त है कितना रहस्त छिपा हुआ है कि जीव को नरम रखना स्वर्ग पाने की ये कला है स्वर्ग इसी तरीके से मिलता है द्रोपदी ने जो एक कटू बचन कह दिया था दुरियोधन को जब राश्व यग में दुरियोधन गया और देखा कि विचित्र भवन और खुले फाटक बंद जैसे दिखते थे और बंद फाटक खुले जैसे दिखते थे और जहाँ पानी भरा था वहाँ थल जैसे दिखता था और जहाँ जमेन थी थल था वहाँ पानी जैसे दिखता था ऐसी रमडी आकरशक और भव्व भवन और वहाँ की विचित्रता थी की दुरियोधन भी भ्रमित हो गया और एक जगे वो पानी में धडाम से गिर गया वहाँ थली अस्थल दिख रहा था लेकिन पानी था और द्रोपदी ने देखा और हस करके मजा की भाव में उन्होंने कहा अंधे के अंधे ही होते हैं पानी में गिरना जितना उसके लिए कश्ट कर नहीं था उससे सैकलो गुना ज़्यादा द्रोपदी के वे बचन दुरियोधन को अंदर तक प्रवेश कर गए और फिर तभी उसने निश्चाय कर लिया की द्रोपदी इसका तुम भरपूर परिडाम पाओगी और वही हुआ कि भरी सभा में द्रोपदी का अपमान दुरियोधन ने करवाया था और फिर इतना ही नहीं महाभारत युद्ध हुआ और फिर कौन हारा कौन जीता ये अलग बात है लेकिन कितनी बड़ी विपत्तियां सामने आई ये छोटे-छोटे कटू बचन के जो प्रभाव होते हैं ततकाल नहीं पता चलते लेकिन हमारे अपमान भरे कटू बचन को कोई सह सकता है लेकिन भूल नहीं सकता ये सदेव सबको ध्यान रखना चाहिए हमने किसी को कटू कह दिया उसकी समझदारी है गंभीरता है उससाह लिया शांत रहा लेकिन वो भूल नहीं जाएगा समय पढ़ने पर वो जरूर कुछ कह सकता है इसलिए भूल से भी अपने दुस्मन को भी कभी कटू मत कहना सदेव शांत रहना सीखें ये मनुस्य की सोभा है आप अपने अंदर इतना मजबूती रखिये कि आपका सोभाव बन जाए मीठा बोलना आप जिधर भी जाएं आपके स्वर से आपकी जुबान से हम किसी को धन नहीं दे सकते हमारे पास धन नहीं है धन नहीं दे सकते और जमीन गाड़ी मोटर कपड़े लगते और भी चीजें हम नहीं दे सकते हैं सबको क्योंकि इतना हमारे पास है भी नहीं लेकिन अगर हम गूंगे नहीं है तो हम कम से कम मीठी बाणी तो दे सकते हैं इसमें ना पैसा लगता है ना कुछ खर्च लगता है ना मेहनत लगती है और ना ऐसी कोई कला का प्रियोग करना पड़ता है कि इतना पढ़ाई लिखाई विद्धता हो इतने लंबे चौड़े हम हो तभी मीठा बोल पाएंगे इसलिए सदे हो मीठा बोलें और इस मीठा बोलने का परिड़ाम क्या होगा कि हमारे आसपास चारो तरफ सर्ग का सामराज मिलेगा जहां भी जाएंगे अपने और परायों में साब तरफ आदर सम्मान प्रेम हमें मिलेगा रोटी किसी को खिला देना उतनी बड़ी चीज नहीं है जितना कि किसी से प्रशन्नता पुरुवक उसका सम्मान करते हुए दो सब्द बोल देना एक बाबुजी जा रहे थे रास्ते में एक भी खारी बैठा था और वो सब के सामने हाथ फैला था बाबुजी एक रुपया पेट के लिए बाबुजी एक रुपया पेट के लिए तो वे सज्जन उधर पहुँचे और उन्होंने अपनी कोट में कोट की जेब में हाथ डाला तो कोई पैसा नहीं मिला दूसरी जेब में डाला संयोग से उसमें भी पैसे नहीं थे अंदर की जेब में हाथ डाला तो वहाँ भी पैसे नहीं वो बहुत सरमिंदगी महसूस किया और उस विखारी के दोनों हाथ को पकड़ते हुए कहा कि बाबू आज मुझे च्छमा करना मेरे पास एक रुपिया भी नहीं है और समय से मैं जरूर तुम्हें कुछ दूँगा उस विखारी ने कहा बाबू जी आज मुझे आपने जो दिया है वो इस रुपए पैसे से बहुत ज़्यादा बढ़ करके है रुपए तो लोग दे ही देते हैं एक दो रुपए लेकिन रुपए देने के बाद जो आँखें लाल-लाल करके देखते हैं जो कटू बचन बोलते हैं वो मेरे लिए बहुत दुखदाई होता है आपने मेरा सम्मान करते हुए जो मुझे प्यार से गले लगा लिया और मुझे मीठे सब्दों में संबोधित किया ये मुझे हजारों रुपए से बढ़ करके मानों मिल गया ये देखिए जुवान को नरम रखने का ये परड़ाम है इसलिए हमें मीठा बोलना चाहिए साब के सामने सद्गरु कबीर की वाणियां जो हैं सब जगे काम करती हैं हम सब को ऐसे ही वाणियों का मनन चिंतन करके जीवन में सब समय ऐसे मीठे बोहार का साप्टवेर सब समय एक्टिवेट करते रहना चाहिए साइब कहते हैं बोल तो अमोल है जो कोई बोले जान ये तराजू तौल के तब मुखबाहर आन सब्द संभारे बोलिए सब्द के हाथ न पाओ एक सब्द आऊशदी करे एक सब्द करे घाओ ये सब्दों में एक एक सब्द में बड़ी जान होती है और इन सब्दों को संभाल करके प्रियोग करो सब्द सब्द बहु अंतरे सार सब्द मत लीजए कहाएं कबीर जहां सार शब्द ने द्रिग जीवन सोजीजे सब्दों में भी सावधान रहें ये बोल बोल करके लोग हमें ब्रहमित भी भटका भी शक्ते हैं इसलिए ऐसी जगा ऐसे लोग ऐसी बातों से दूर रहें जहां से हमारे मन में अशान्ति आवे चंचलता आवे दोश विकार और ओगुण आने की संभावना हो वहां से दूर रहें ये सब स्वर्ग पाने की युक्तियां हैं इसी से हमारे जीवन में स्वर्ग का नंदन मन लहराएगा तीसरी बात संत ने कहा कि आँखों में सरम रखना आँखों की सरम कितनी जरूरत है भावतिकता की चका चौन में आज का समाज कितना निरलज हो गया है ये रुपए पैसे, फैशनी, कपड़े और सुक्सु विधाएं इसके लिए आज आदमी अपनी माता को, पिता को, भाई को, पती और पत्नी तथा बच्चों को भी सताने में वो पीछे नहीं रहता और ये टीवी, टीवी ने और कुछ दिया हो या ना दिया हो लेकिन हमारी आँखों की लज्जा और सरम को तो चीन ही लिया आज से 40-45 साल पहले जो बात एक पिता अपने पुत्र से नहीं कह सकता और जो मा अपनी बेटी से नहीं कह सकती है उन सारी बातों को नहीं बलकि उन क्रियाओं को एक कमरे में बैट करके माता, पिता, बेटा, बहु और बेटी सब एक साथ बैट करके देख रहे हैं टीवी के सामने यह है निरलज़ता की पराकाष्ठा और जब ऐसी निरलज़ता होगी जिस टीवी में हम देख रहे हैं सरापपी करके एक व्यक्ति किसी की हत्या कर रहा है कोई एक लड़का किसी लड़की को ले करके भागा जा रहा है कोई किसी को मार रहा है कोई कहीं चोरी कर रहा है कोई नकब काट रहा है कोई किसी का अपमान कर रहा है जब ये सब हम बैट करके देखेंगे एक कमरे में पिता पुत्र छोटे बड़े सभी तो उन छोटे बच्चों के दिमाग में क्या असर पड़ेगा कि जब हमारे माता पिता सब देखी रहे हमारे बड़े बुढ़े देख रहे हैं तो इन चीजों को देखने में कौन सी बुराई और फिर करने में भी क्या बुराई और फिर वे करने लग जाएं और आपके साथ भी करने लग जाएं तो इसमें कौन दोस है उनका इसलिए ऐसे कारियों को ऐसी बातों को ऐसे द्रिश्यों को देखना और दिखाना ये हमारे लिए कितना गलत होगा हमारे समाज के बच्चों के संसकारों को कैसे हम भोली जलाते हैं ऐसे ही समाज का परिवरतन होता है और सम आज में संसकार, सब्विता और सदाचार लाने के लिए धीरे-धीरे एक-एक बातों को छोटी-छोटी बातों पर जब हम ध्यान देंगे और अच्छे-च्छे स्वयम जीवन में सुभाव, आच्रण, विचार लाएंगे, बच्चों को भी प्रे मिशनें से ऐसी बातें बता आएंगे, ऐसे ग्रंथ देंगे, ऐसे कारिये करके और करवा करके उनको बताएंगे, तब फिर उनको समझ में आएगा, तब उनके जीवन में वो शांती और सद्भावनाओं का अस्थान होगा, इसलिए शंत ने जो कहा कि आँखों में सरम रखना, ये कोई ऐसी बात नहीं ये जीवन की बात है, आज देखते नहीं है, आखों की सरम कैसी समाप्त होती जा रही है, एक तरफ कहते हैं कि लड़कियों के साथ, देवियों के साथ अत्याचार हो रहा है, और एक तरफ ये निरलज बन करके, अर्धनगन हो करके, भीड में, समाज में, सभाओं में, गलि गिद कर रहे हैं, और फिर जब उन पर कोई भेडिया और कुटे बिली जपट्टा मारेंगे, तो कहते हैं हमारे साथ अनर्थ हो रहा है, हमारे साथ अत्याचार किया जा रहा है, अरे भाई, मांस को फैला करके, जब कहोगे कि गिद इसकी रखवाली करें, तो गिद कैसे र रखवालिया, कोस करें नगर कोटवालिया, अगर चाहते हो कि तुम तुम पर ये गिद जपटे ना मारें, तो जड़ा मांस को ढांक करके रखो, तुम क्या प्रदर्शन कर रहे हो, ये हाड़ चाम मांस का ही तो प्रदर्शन कर रहे हो, और उस प्रदर्शन में तमाम कृत चीजें लगा लगा करके दूसरे उन अज्ञानी लोगों को आकरशित कर रहे हो तो जपनेंगे नहीं तो करेंगे क्या एक तरफ तुम मूढ अज्ञानी बन करके इस हालचाम को दिखा रहे हो एक वो मूढ अज्ञानी वो उसको देख करके ललचा रहे हो तो मूढों में मू कालेजियों की जो लड़के लड़कियां पढ़ने वाले हैं क्या दसा है कितना नंगा नाच होता है हम एक बड़े नगर में थे कालेज के पास ही गुर्देव जी के साथ रहना हुआ कारिकम था जो वहां का तमासा देखे साम होती ही जो लड़के लड़कियां घूमने निकल सराब पी रहें, सिग्रेट पी रहें, खुले आम, और जो हल्ला कर रहें हैं, देख करके आश्चरिट हुआ, कैसा समय आ गया है, कलकत्ता में थे, मेट्रो ट्रेन से जैसे ही निकले, और एक लड़की अभी बिलकुल नवयूती थी, सुटेट बूटेट थी, और स्टेशन प रश्टा चार का तांडो नहीं फैलेगा, तो क्या होगा, नरक नहीं होगा जीवन में, तो क्या स्वर्ग फैलेगा, इसलिए संत ने कहा था, कि बेटा अगर तुम स्वर्ग चाहते हो, तो फिर आँखों में सरम रखना, और अंतिम बात उन्हों ने कहा था, कि दिल में रा को बदलने के लिए प्रयाप्त है संतने कहा दिल में रहम रखना दयालू बन करके रहो किसी को अनधिकृत कष्ट मत दो अपनी चीजों का बन सके तो दूसरों की सेवा में लगा दो दूसरों की चीजों को हडपना ये बहुत ही अनर्थ की बात है एक मजदूर था वो दिन भ आम के पके पके फल लगे थे वो अपनी मन को रोक भी न पाया भूखा भी था एक पत्थर उठाया और मार दिया कई फल गिरे खुस हो गया लेकिन वो पत्थर जाकर के बगीचे में घूमते हुए राजा के सर पे लग गया राजा का सिर्फ फट गया चोट लगी काफी बाहर देखे कि वो एक मजदूर जो है जा रहा था आम उठाए पस खाने ही वाला था उसको पकड़ लिया गया राजा के सामने प्रस्तुत किया गया अब वो नौकर जो मजदूर था घबरा गया कि आज तो अब मेरी मृत्तु होना निश्चित है क्योंकि किसी सामानी व्य उस मजदूर ने कहा कि हुजूर बहुत भूंख लगी थी दिन भर काम किया कुछ खाने को मिला नहीं पैसे भी नहीं थे कि कुछ खरीद सकता तो आम देखा और लालच को रोक ना सका मैंने पत्थर मार दिया बहुत मैंने गलत किया आप जो दंड देगे मुझे स्विकार ह राजा ने कहा घबराओ मत अच्छा यह बताओ जब तुमने पत्थर मारा तो कितने फल गिरे उन्होंने कहा पांच फल मिले तो राजा ने अपने नौकरों से चप्रासियों से एक टोकरी आम मंगाया और कहा उस मजदूर को देते हुए कि जाओ इसे घर में ले जाओ और अपने बालवच्चों को भी खिलाना और खुब तुम भी खाना चप्रासी और अन्य आसपास के लोग देख करके आश्चरी पढ़ गए हुजूरी आप क्या कर रहे हैं यह आपके सर में पत्थर मारा और आप इसे फल दे रहे हैं राजा ने कहा कि देखो इसने एक जड़ पेड में पत्थर मारा तो उसने पांच फल दिया और मैं सचेतन व्यक्ती हूँ जानदार और मुझे पत्थर लगे तो मैं इसे कश्ट दूँ मैं इसे चोट कहुचाऊं मुझे तो इसे और ज़्यादा धन देना चाहिए था लेकिन एक टोकरी ही फल दे करके मैं विदा कर धर्म के छेतर में रहने वाले लोग भी अपनी प्रजा और अपने भक्तों संतों के लिए सोचें कि ऐसे हमदर्द होना चाहिए ऐसे विशाल हिर्दय वाले बन करके जब हम रहेंगे तब हमारे जीवन में शान्ती और समाज में इसका प्रकास पहलेगा और दिल में रहम रखना संत ने कहा था युवक से कि बेटा ये अंतिम बात है स्वर्ग पाना चाहते हो तो मेरी इन पाँच बातों में से इस पाँचवी बात को भी ध्यान में रखना दिल में रहम रखना कभी भी किसी दीन दुखी प्राणी को मत सताना चीटी से हस्ती तक सभी प्राणी सब दुख दर्द के मारे हैं और किसी को दुख देना ये कहा की इंसानियत है सद्गुरु कबीर ने कहा है घाओ काही पर घालो जित देखो तित प्राण हमारो किसको चोट पहुचाई जाए सबको तो अपने प्राण प्रिय है साहिब ने तो और भी कहा है जीव मत मारो बापुरा सबका एक ए प्राण हत्या कबहों न छूटी हैं जो कोटिन सुनो पुराण तुम जीओं को मार करके अपना पेट भरते हो ये कितना गलत है तुम्हारा पेट तो अन चीजों से भर सकता है और उनकी तो तुमने जान ले लिया उनका पेट ही काट डाले अपने पेट को भरने के लिए जबकि बहुत सारे बिकल्प हैं हज्जारों प्रकार की चीजें खाने योग हैं जो पूर निर्दोष हैं और वो मनुस्य के लिए ही बनाई गई हैं चावल, डाल, साग, सबजी, फल, फूल, दूद, दही, मेवे, मिष्ठान, घी, अचार, आदी, अगडित चीजें हैं और वो सब निर्दोष, प्रयाप्त, मात्रा में सब तरफ उपलब्द हैं जाड़ मांस को मुख में चबाना, खाना, मुर्दा बना करके, मुर्दा को पेट में खाना, दफनाना ये तो बहुत ही नीचता और जंगली पन है बुद्धी का दिवाला निकल जाना है इस हड़ी चाम मांस को खाना और जिसमें थूख खार मल मूत्र भरे होते हैं ऐसी चीजों को मुख में ले जाना कदापी ये पवित्रता और समचदारी की बात नहीं हो सकती चाहे जितने बड़े-बड़े कहलाने वाले लोग इसको खाते हों और इस पर दलील देते हों कि प्रकिति ने भगवान ने इन मुर्गे भेड़ और बकरी आदी को हमें खाने के लिए बनाया है ये तुमने सोचा है कोई भगवान ने आकर के कहा है गरंतों में लिखा है तो मनुस्य ने लिखा है कोई भगवान ने आकर के लिखा है ये हमारी केवल जूठी और मिथ्या दलील है बस इन बातों में कोई दम नहीं है हम सोचे और विचार करें अच्छा तो जिन चीजों में प्रोटीन विटामिन होता है तो क्या उन सब को खाई लेना चाहिए दोस निर्दोस उचित अनुच पवित्र अपवित्र खाद अखाद करड़ी और अकरड़ी इन बातों पर भी तो जरह विचार करना चाहिए अगर गोबर में पता चल जाए कि इसमें भी विटामिन है तो क्या उसको खा लेना चाहिए इसलिए भाई अगर स्वर्ग सुख का अनुभाव करना चाहते हो जी छित न डुलावए खसमै छारी दोजख को धावए। तुम्हे स्वर्ग की प्राप्ति होगी अगर तुम चित को चंचल नहीं करोगे तो. होई बिहिस्त जो चित न डुलावए। चित को चंचल मत करो. ये चित की चंचलता से ही चाहे करोद आता हो, चाहे लोब मोह आलस आता हो और चाहे कटुता मुख से निकलती हो चाहे हमारे आखों की सरम लज्जा हया निकलती हो और चाहे हम कुरूर बन करके हिंसा हत्या करते हो ये साभ हमारे मन की गंदगी का फल है असाहे कहते हैं उसी मन को तुम शांत कर लो बस फिर होई भिहिस्त स्वर्ग की प्राप्ती हो जाएगी असाहे कहते हैं खसमे छाण दोजक को धावे तुम खसम को मालिक को गुरू संत के ग्यान विवेक विचार और उनकी भक्ति शेवा तथा उनके निर्मल आत्म ग्यान को त्याग करके तुम तो नरक की और भाग रहे हो कुकर्म दुषकर्म मन की मलिन्ता यही तो नरक है इसलिए बंदूओं हम मन के इस सारे नरक को निकालें और ये तब निकलेगा जब हम स्वर्ग को अस्थापित करेंगे अपने आप एक के प्रवेस करने पर दूसरा अपने आप निकल जाता है। और जब हम सदाचार, सायम, प्रेम और भक्ति-सेवा को अंदर प्रवेस देंगे तब दुराचार, दुस कर्म, हिंसा, हत्या, कुरूरता, कठोरता अपने आप निकल जाएगी और जब उनको प्रवेश देंगे तो ये फिर अपने आप दूर हो जाएंगे इसलिए हमारे जीवन में शांति, सैयम, सेवा, भक्ति और सदाचार का महत्त होना चाहिए और इसी का पूर्ड प्रकास हैलना चाहिए यही हमारे लिए परिवार के लिए, समाज के लिए, राष्ट के लिए और विस्ट के लिए मंगल मैं होगा और यही साप के लिए सत्यम, सिवं, सुंद्रम, सिद्ध होगा इन बातों को हम जीवन में अपनावें और इसका हमारे जीवन में दूसरों के जीवन में सब के लिए पूर्ड प्रकास फैलना चाहिए और यही कल्यान कारी है अपनी बाते में आप लोगे वीच काफी देर से कुछ कहता रहा यहीं पर मैं शमावत करता हूँ आप हमारे इस यूटूब चैनल से जुड़े हुए हैं आप सब को हम बहुत बहुत हार्दिक सुबकामना देते हैं कि आप हमारी इन छोटी छोटी बातों को और हम जैसे लोगों को भी सुनते हैं और बड़े प्रेम से इसका स्वागत करते हैं हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं आप सुनते हैं और दूसरों को भी सुनाते हैं इसके लिए भी हमारा मन बहुत गदगद होता है और हम चाहते हैं कि इसी प्रकार से सनमार्ग में और महतपुर्शों, संतों, गुर्जनों हमारे गुर्देव जी और भी संतों के जो विचार हैं उन सब को आप सुनें और हमारे इस चैनल से भी जो विचार कुछ प्रशारित होते हैं भजन और प्रवचन इनको भी आप सुनते रहें इनसे भी लाब लें अपने मित्रों में, साथियों में, परिवार में, बालवच् चाहिए बस यही हमारे जीवन का लाब है यही जीवन का सुख है यही जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धी है और दुनिया की चीजें तो सब छुटने वाली है देखते नहीं है अचानक सब छोड़ छोड़ सबजात है देह गेह धन राज क्या यहां साथ रहेगा इसलिए खाए पकाए लुटाए ले कर ले अपना काम चलती विरिया रे नरा संग न चले जदाम बस अपनी बात यही पर समानत करता हूं